Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं जो भी आपके इम्पोर्टेंट संगठन है, जैसे World Health Organization, World Bank, UNESCO, SAARC, ये सारे चीज़ asean हो गए। तो इन सभी चीज़ को हम यहाँ पे देखेंगे कि किस चीज़ का मुख्यालय कहाँ पे है, बिकॉज यहाँ से जो है एग्ज़ाम में आपके क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर पूछे जाते हैं। और लास्ट में हम इसकी रिवीजन भी देखेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑनलाइन टेस्ट रखा जाएगा जिसके आंसर्स आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा। एंड आई प्रॉमिस कि इसके बाद आपको यहाँ पे क्वेश्चंस मिस नहीं होंगे, बिकॉज यहाँ पे जो है आपको याद कराने की पूरी गारंटी दी जा रही है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है। विश्व स्वास्थ्य संगठन, जैसा कि हमने बोला कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसका जो मुख्यालय है वह कहाँ है? तो द करेक्ट आंसर इज यहाँ पे जेनेवा में है, ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा। इसके अलावा यह जो है कब इसका स्थापना हुआ, ये सारे चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे, वो आपको रिवीजन टाइम में यहाँ पे जब वन लाइनर हम बताएंगे तो उस चारे सारे चीज़ों को यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट, विश्व पर्यटन संगठन का मुख्यालय। तो इसका जो मुख्यालय है वो है मैड्रिड में। अब मैड्रिड कहाँ है? तो यह स्पेन में पड़ता है। इसके पहले जो हमने आपको बताया जेनेवा, जेनेवा स्विट्जरलैंड में पड़ता था एंड मैड्रिड स्पेन में पड़ता है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको जेनेवा रहे, कभी-कभी स्विट्जरलैंड भी रह सकता है, वैसे ही कभी-कभी स्पेन भी रह सकता है। तो ये सारे चीज़ आपको कॉमन एरर ये सारे होते हैं, तो उसे आपको ध्यान में रखने होंगे। अगेन है हमारा विश्व व्यापार संगठन के बारे में, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। इसका जो मुख्यालय है वह भी जेनेवा में ही है। ऊपर हमने देखा विश्व स्वास्थ्य संगठन, फिर विश्व व्यापार संगठन, इन दोनों का मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में ही है। तो आपको इन सारे चीज़ों को ध्यान में रखना होगा। अगेन जो आपके यहाँ पे क्वेश्चन बन रहे हैं उन सभी को भी हम यहाँ पे देख लेते हैं, जैसे कि विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक के मुख्यालय के बारे में। तो इसका जो मुख्यालय है वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय, यह आपका कहाँ पे पड़ता है? तो वाशिंगटन डीसी में, जो कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की राजधानी है। इन सभी के क्या उद्देश्य हैं, क्या इसकी भूमिका रही, क्या यह हमें सहयोग दे रहा है, वो सारे चीज़ हम भी, भी हम आगे यहाँ पे देखेंगे। फिर बात कर रहा है यूनेस्को के बारे में, तो इसका मुख्यालय कहाँ है? This is the important question. तो इसका मुख्यालय जो है पेरिस में है, जो कि आपकी फ्रांस की कैपिटल है। उसी तरीके से हमारा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसका जो मुख्यालय है वह कहाँ है? तो वाशिंगटन डीसी में है, ऑप्शन नंबर डी के साथ चला गया। अगेन है हमारा saarc का मुख्यालय। तो saarc का फुल फॉर्म आपको कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो इसका फुल फॉर्म आपको हमें कमेंट करके बताना होगा। बाकी हम ये लास्ट में भी एक बार देख लेंगे, बट उससे पहले जिन्हें पता है वो कमेंट करके ज़रूर बताइए कि saarc का मुख्यालय कहाँ है, सॉरी saarc का फुल फॉर्म क्या है। तो अगर हम बात करते हैं इसके मुख्यालय की, तो इसका मुख्यालय है काठमांडू नेपाल में।
asean की बात करें तो इसका भी फुल फॉर्म आप, आपको अगर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, बाकी तो हम आगे देखेंगे ही। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपका कहाँ पे रखा गया, तो जकार्ता जो कि इंडोनेशिया की राजधानी है वहाँ पे है। अगेन हमारा क्वेश्चन है यूनिसेफ के बारे में कि यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है। This is also most important question. तो इसका मुख्यालय जो है न्यूयॉर्क में है, ऑप्शन नंबर बी के साथ चला गया। फिर बात करें अगर हम nato के बारे में तो इसका जो मुख्यालय है वो है ब्रुसेल्स में, ऑप्शन नंबर बी के साथ चला गया। अगेन है हमारा रेड क्रॉस के बारे में, तो रेड क्रॉस की मुख्यालय है जेनेवा में, ऑप्शन नंबर डी के साथ आपका यहाँ पे चला गया। अगेन यहाँ पे जो आपके और भी क्वेश्चंस बन रहे हैं कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन के बारे में, तो इसका मुख्यालय कहाँ है? This is also very important question. तो अगर हम बात करते हैं विश्व मौसम विज्ञान संगठन की, तो इसका मुख्यालय है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। तो आप देख रहे हो जेनेवा में बहुत सारी चीज़ों के मुख्यालय है और स्टूडेंट्स अक्सर यही सारी चीज़ों में कंफ्यूज करते हैं, जेनेवा, जकार्ता, वियना, ये सारे। तो नेक्स्ट है हमारा अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ के मुख्यालय के बारे में। तो इसकी जो मुख्यालय रही वो है जेनेवा स्विट्जरलैंड, बिल्कुल पिछले क्वेश्चन जैसा ही जेनेवा में। अगेन हमारा यहाँ पे क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे खाद्य एवं कृषि संगठन की, तो इसका मुख्यालय है रोम में, जो कि इटली में पड़ता है। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन का मुख्यालय की अगर हम बात करें तो इसका जो मुख्यालय है मॉन्ट्रियल में है, जो कि आपका कहाँ पड़ता है, तो कनाडा में। तो आपको इसे भी ध्यान में रखना होगा। अगेन यहाँ पे आपको जो क्वेश्चन बन रहा है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के मुख्यालय के बारे में, तो इसका मुख्यालय है जेनेवा में, जो कि आपकी स्विट्जरलैंड में पड़ती है। अगेन जो आपको यहाँ पे क्वेश्चन बनेंगे अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष के बारे में कि कृषि विकास कोष का मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय रोम में है। ऊपर हमने एक और चीज़ देखा था, संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन, इसका मुख्यालय भी रोम में है और अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष का भी है। तो इन दोनों में डिफरेंस है, वो सारे चीज़ भी हम आगे देखेंगे। फिर कह रहा है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का मुख्यालय, तो इसकी जो मुख्यालय है जेनेवा स्विट्जरलैंड। रासायनिक हथियार निषेध संगठन का मुख्यालय कहाँ है? चार ऑप्शंस यहाँ पे आपके पास है। तो इसका जो मुख्यालय है the Hague में है, जो कि आपकी नीदरलैंड में पड़ती है। अगेन जो आपको यहाँ पे क्वेश्चन बन रहे हैं वो सारे क्या क्या बन रहे हैं, तो व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि संगठन का मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय जो है वियना, जो कि आपकी ऑस्ट्रिया में पड़ती है, वहाँ पे है। तो ये सारी चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। opec की बात कर रहा है तो opec जो है वह आपका एक संगठन है, एक ऑर्गेनाइजेशन है। तो इसका जो मुख्यालय रहा वह आपका कहाँ रहा, ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से because important होगा। तो अगर हम opec की बात कर रहे हैं तो इसकी मुख्यालय है वियना में, ऑप्शन नंबर ए के साथ चला गया। गैट का मुख्यालय के बारे में आपसे पूछ रहा है तो इसका मुख्यालय है जेनेवा में, ऑप्शन नंबर डी। अगर आपको इसके फुल फॉर्म पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर बात कर रहा है एशियाई विकास बैंक के बारे में, तो एशियाई विकास बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसका जो मुख्यालय है मनीला में है, ऑप्शन नंबर ए। चोगम, चोगम जो कि एक हम इसे कह सकते हैं क्या, तो चोगम जो होता है वो आपको राष्ट्रमंडलीय राष्ट्राध्यक्ष सम्मेलन होता है एंड इसका जो मुख्यालय है स्ट्रासबर्ग में है, ऑप्शन नंबर बी के साथ चला गया। एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसका मुख्यालय है लंदन में, ऑप्शन नंबर डी के साथ चला गया। राष्ट्रमंडल यानी कॉमनवेल्थ का मुख्यालय कहाँ है, ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होगा और इसका भी मुख्यालय लंदन में ही है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी की अगर बात कर रहा है तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी की मुख्यालय जो है वो आपकी कहाँ पे रही, तो this is also very important question. तो इसका मुख्यालय आपका रहा लुसाने में, ऑप्शन नंबर ए के साथ चला गया। अगेन जो आपका यहाँ पे क्वेश्चन है, विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष का मुख्यालय, तो वन्य जीव संरक्षण कोष का मुख्यालय जो है ग्लैंड में है, जो कि आपका स्विट्जरलैंड में ही पड़ता है, तो आपको इसे भी ध्यान में रखने होंगे। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन की मुख्यालय की बात कर रहा है तो इसका जो मुख्यालय रहा सहयोग और विकास संगठन का, ये ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका मुख्यालय रहा पेरिस, ऑप्शन नंबर ए, जो कि आपकी फ्रांस की राजधानी है। फिर कह रहा है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय, तो इसका जो मुख्यालय रहा संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, चार ऑप्शंस यहाँ पे आपको दे के रखिए। पूछ रहा है इसका मुख्यालय कहाँ है, इसका मुख्यालय जो है नैरोबी में है, आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ चला गया। तो ये थे आपके थर्टी क्वेश्चंस। अब हम इन सभी के वन लाइनर यहाँ पे देखेंगे ताकि आपको ये सारे क्वेश्चंस और भी अच्छे तरीके से कवर हो जाए और आपको एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद हम इसका ऑनलाइन टेस्ट भी देखेंगे। तो चलिए देखते हैं रिविज़न को। तो सबसे पहले आपका रिविज़न में पहला क्वेश्चन है विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में, यानी world health organisation W H O के नाम से जिसे हम जानते हैं, इसका जो मुख्यालय है वो हमने यहाँ पे आपको बताया कि जेनेवा में है। अब बात ये आ रही है कि जेनेवा है कहाँ, तो ये सारी चीज़ यहाँ पे हम देख लेते हैं, बट पहले थोड़ा सा पेन को के कलर को और इसके साइज़ को थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो जेनेवा जो है आपका कहाँ पड़ता है, तो स्विट्जरलैंड में।
अब जो आपको यहाँ से क्वेश्चन उठेगा कि जेनेवा जो स्विट्जरलैंड में है और विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय है यहाँ पे, तो विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब की गई? तो यह सेवेंथ ऑफ अप्रैल को की गई 1948 को। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कि इसकी भूमिका क्या रही, तो इसकी भूमिका रही कि विश्व के जो भी लोग हैं उनकी स्वास्थ्य की उच्चतम संभव दशा को वो प्राप्त कर सके। अगेन जो आपका क्वेश्चन है विश्व पर्यटन संगठन के बारे में, जिसे हम डब्ल्यू टी ओ के वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन के नाम से भी जान सकते हैं, इसका मुख्यालय जो है मैड्रिड में है, जो कि आपकी स्पेन में पड़ती है। अब आपको यहाँ पे जो क्वेश्चन है कि इसकी स्थापना कब हुई, because स्थापना से कभी-कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसकी स्थापना 1925 में हुई और इसकी भूमिका रही कि पर्यटन के माध्यम से जो भी आर्थिक वृद्धि हो सके, रोजगार के अवसर पर पैदा हो सके और पर्यावरण संरक्षण और पर्यटन के विरासत, विरासत स्थल को यह प्रोत्साहित करता है। अगेन है हमारा विश्व व्यापार संगठन, इसका भी मुख्यालय जेनेवा, तो ये स्विट्जरलैंड में ही पड़ेगा। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यू के नाम से हम इसे भी जानते हैं। अब अगर हम बात करते हैं कि इसकी स्थापना कब हुई, तो इसकी स्थापना हुई है फर्स्ट ऑफ जनवरी 1995 को और इसकी जो भूमिका रही कि बहुपक्षीय जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रणाली है उसके लिए संस्थागत और कानूनी आधार उपलब्ध करा सके। अगेन है हमारा विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक के बारे में, तो यह जो है वाशिंगटन डीसी में है, जो कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की राजधानी है और इसकी जो है 1945 में इसकी स्थापना हुई थी वर्ल्ड बैंक की और इसकी भूमिका रही कि उत्पादन एवं विकास परियोजन के लिए अंतर्राष्ट्रीय आधार पर पूंजी के विनिमय को प्रोत्साहन मिले। फिर है हमारा यूनेस्को के बारे में, तो यूनेस्को का जो मुख्यालय रहा वह आपका कहाँ पे रहा, तो फोर्थ यह जो है पेरिस में रहा, जो कि आपकी फ्रांस की कैपिटल है और इसकी जो स्थापना हुई वो फोर्थ ऑफ नवंबर 1946 में हुई। और इस ये जो है यूनेस्को की अगर बात किया जाता है तो यह जो है शांति के लिए शिक्षा, विज्ञान और संस्कृति के क्षेत्र में सक्रिय योगदान दे रहा है और राष्ट्र के मध्य निकटता की भावना का यह निर्माण कर रहा है। फिर कर रहा है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसे हम कह सकते हैं आईएमएफ के बारे में, तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय भी है वाशिंगटन डीसी में। और अगर बात करें इसकी स्थापना कब हुई, तो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ दिसंबर 1945 को ही। और इसकी जो भूमिका रही कि सदस्य जो भी देश है उनको विदेशी विनिमय में सुविधा मिले, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और भुगतान को प्रोत्साहन मिले और सदस्य देशों की आर्थिक उन्नति में मदद के लिए अंतर्राष्ट्रीय तंत्र की मजबूती मिले। फिर है हमारा यहाँ पे saarc के बारे में, जिसको हम S double A R C लिखते हैं।
और इसका मुख्यालय काठमांडू यानी नेपाल में है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो सेवन टू एट दिसंबर 1985 को। और saarc का प्रथम जो सम्मेलन हुआ था वो ढाका में हुआ था। तो ये चीज़ भी आपको पूछ सकता है कि saarc का प्रथम सम्मेलन कब हुआ, तो ढाका में। saarc का इस बार का सम्मेलन कहाँ हुआ, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, because हमने आपको इसे पहले ही बता कर रखा है। हमने अलग से आपको वीडियो बनाई थी कि asean शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ, saarc का सम्मेलन कहाँ हुआ, तो वो सारी चीज़ आपको अगर नहीं आपने वो वीडियो देखा है तो ज़रूर देखिए। इसलिए मैं आपको कहती हूँ कि हमारे जो मॉर्निंग शिफ्ट की वीडियो होती है वो आप ज़रूर से ज़रूर देखिए। यहाँ से आपको करंट अफेयर्स के सारे इसी तरीके के टॉपिक्स देखने को मिलेंगे। तो अगर हम बात करते हैं इसके बारे में, तो इसका जो फुल फॉर्म रहा वो क्या रहा, तो South Asian Association for Regional Cooperation रहा। एंड इसके जो सदस्य देश रहे वो कौन-कौन से हैं, तो India, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Sri Lanka, Maldives and Afghanistan. तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन रहे थे। अब हम बात कर रहे हैं asean के बारे में, जिसे हम इस तरीके से लिखते हैं A S E A N. And इसका जो मुख्यालय है जकार्ता इंडोनेशिया में है। इसका जो फुल फॉर्म होगा वो आपका क्या होगा, तो Association of South East Asian Nations. और इसकी जो स्थापना हुई और वो कब हुई, तो एट्थ ऑफ अगस्त 1967 में हुई, जिसमें इसका गठन जो है किसने किया था, तो इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड जैसे देशों ने इसका संगठन किया। उसके बाद फिर जो है भारत को कब इसकी सदस्यता मिली asean की, तो ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट डेट होगा ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त 1996 को। और इसमें जो है अभी कितनी सदस्य हैं तो वो आप हमें कमेंट करके बता देना कि asean में कुल कितने सदस्य हैं। फिर कह रहा है यूनिसेफ के मुख्यालय के बारे में, तो इसका जो मुख्यालय रहा वह आपका कहाँ रहा, तो न्यूयॉर्क में रहा। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं आपको। फिर बात कर रहा है nato की, तो अगर हम nato की बात करते हैं तो nato का फुल फॉर्म यहाँ पे आपको जानना ज़रूरी है। तो इसका फुल फॉर्म होता है the North Atlantic Treaty Organisation. और इसकी स्थापना जो हुई वो हुई आपकी फोर्थ ऑफ अप्रैल 1949 को। और इसमें जो है जब इसकी गठन हुई थी तो इसमें कुल 12 सदस्य देश थे, बट उसके बाद इसमें और भी देश बढ़ाए गए। तो ये सारे आपको यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ है। अब अगर यहाँ पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जैसा कि हमने आपको बताया कि इसका मुख्यालय जो है ब्रुसेल्स में है, तो इसके अलावे जो है रेड क्रॉस के बारे में आपसे बात कर रहा है, तो रेड क्रॉस का जो मुख्यालय रहा वो आपका कहाँ पे रहा, तो इसका मुख्यालय है जेनेवा में। एंड इसकी स्थापना हुई थी 1863 में। और इसकी स्थापना किसने की थी, ये टर्म भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, तो आप इसे लिख सकते हो, हेनरी ड्यूरेंट ने की थी। तो इसे आप लिख लोगे एक बार अलग से, because ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेगा।
और उस समय जो इसकी स्थापना की गई या फिर अभी जो है यह जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसे जो है तीन बार नोबेल पुरस्कार मिला है, तो ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। कब कब मिला तो 1917 में, 1944 में एंड 1963 में। और इसका मुख्य उद्देश्य रहा कि युद्ध या विपदा के समय जो है हम कठिनाइयों से राहत दिला सके लोगों को। आप सभी को पता है कि हर ईयर जो है रेड क्रॉस डे मनाया जाता है एट्थ ऑफ मई को। तो इसकी इस बार की थीम क्या थी वो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, because यह जो है हमने आपको पहले ही बता के रखा। और यह क्यों मनाया जाता है एट्थ ऑफ मई को, because इस दिन जो है हेनरी ड्यूरेंट का जन्म हुआ था। अगेन जो आपको यहाँ पे क्वेश्चन है विश्व मौसम विज्ञान संगठन के बारे में, तो इसका जो संगठन है इसका मुख्यालय है जेनेवा में। अब अगर हम और भी क्वेश्चंस की यहाँ पे बात करते हैं, बट उससे पहले जान लेते हैं कुछ कुछ विश्व मौसम विज्ञान संगठन के बारे में कि इस, इसकी स्थापना कब हुई, तो 1951 में हुई। उसके बाद जो अगेन आपका क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय है जेनेवा स्विट्जरलैंड में और इसकी स्थापना जो है 1865 में हुई। इसे हम कह सकते हैं आईटीयू के नाम से भी जानते हैं। आईटीयू की फुल फॉर्म आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं। इसकी भूमिका क्या रही कि दूरसंचार के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग मिल सके। फिर कह रहा है संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन के मुख्यालय के बारे में, तो इसका मुख्यालय रोम इटली में रहा। इसके जो शॉर्ट फॉर्म है वो एफ ए ओ के नाम से हम इसे जानते हैं। एंड इसके बारे में अगर और बात की जाए कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल 1945 में हुई। अगेन आपका यहाँ पे क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन के मुख्यालय के बारे में, तो इसका मुख्यालय है मॉन्ट्रियल में, जो कि आपकी कनाडा में पड़ती है। इसके अलावा जो इसकी स्थापना हुई वह आपकी कब हुई, तो सेवेंथ ऑफ दिसंबर 1944 को। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की बात कर रहे हैं अगर, तो इसका जो मुख्यालय रहा वो जेनेवा में रहा। इसके बारे में अगर बात करें तो इसे हम कह सकते हैं I L O international labour organisation and इसकी स्थापना हुई एलेवेंथ ऑफ अप्रैल 1919 को। और इसकी जो है पचासवीं वर्षगांठ मनी 1969 पे। हम वही सारी चीज़ यहाँ पे आपको बता रहे हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमने जैसा कि बोला कि इसकी जो वर्षगांठ बनी वो 1969 को मनी और इसमें जो है पचासवीं वर्षगांठ पर नोबेल शांति पुरस्कार भी इसे मिला। फिर आपको जो यहाँ पे क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष के बारे में, ऊपर हमने देखा कि संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय रोम में है, बट अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष की भी मुख्यालय रोम में ही है, जिसे हम I F A के नाम से जानते हैं। एंड इसके बारे में अगर बात करते हैं तो इसकी स्थापना थर्टीन ऑफ जून जून 1976 को हुई थी। फिर आपको है यहाँ पे विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का मुख्यालय के बारे में, तो इसकी जो मुख्यालय है जेनेवा में है एंड यह जो है 1967, 1967 में इसकी स्थापना हुई। फिर कह रहे हैं रासायनिक हथियार निषेध संगठन के बारे में, तो इसका मुख्यालय द हेग में है जो कि नीदरलैंड में पड़ती है एंड इसकी स्थापना जो है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल 1997 को की गई थी। अब अगर बात करें कि इसका उद्देश्य क्या रहा कि रसायन विज्ञान के शांतिपूर्ण उद्योग को उपयोग की सुनिश्चित किया जाए, रासायनिक हथियारों के विकास, निर्माण और भंडारण के प्रयोग को रोकें। फिर है आपका यहाँ पे सीटीबीटी का मुख्यालय, तो इसका जो सीटीबीटी के बारे में इसका जो है व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि संगठन एंड ये इस, इसका जो मुख्यालय है वो आपका कहाँ पे है, सीटीबीटी का मुख्यालय, तो यहाँ पे आपको गलत हो गया, ये आपका वियना ऑस्ट्रिया में है। एंड अगर इसके बारे में और भी बात करते हैं तो इसकी स्थापना नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर 1996 को की गई। अगेन हमारा क्वेश्चन है opec के बारे में, तो opec का मुख्यालय कहाँ रहा, तो इसकी जो मुख्यालय रही वो आपकी वियना ऑस्ट्रिया में ही रही, जैसा कि पिछले क्वेश्चन में था सीटीबीटी के। और इसके संस्थापक देश थे ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला। इसकी स्थापना 1960 में बगदाद में, यानी कि जो कि इराक की राजधानी है, वहाँ पे की गई थी। और इसका जो फुल फॉर्म है organisation of petroleum exporting countries, अभी जो है इसमें लगभग फोर्टीन कंट्रीज है। तो ये सारे आपको यहाँ पे चीज़ें हैं। और आपको बता दूं कि गैबोन ने जो है उन्नीस सौ चौरानवे में और इंडोनेशिया ने 2008 में opec की सदस्यता को त्याग दी थी। फिर कह रहा है गैट के बारे में कि गैट का मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय है जेनेवा में। फिर है आपका यहाँ पे एशियाई विकास बैंक यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में, तो इसका मुख्यालय है आपका मनीला में। और अगर इसके बारे में बात करते हैं और भी चीज़ों के बारे में, तो इसकी स्थापना जो है 1966 में की गई थी और इसका मुख्यालय मनीला में रहा। इसमें कुल सदस्य देश है सड़सठ। इसके तीन प्रतिनिधि कार्यालय भी बनाए गए हैं, टोक्यो, फ्रैंकफर्ट और वाशिंगटन डीसी में। तो ये सारे आपको यहाँ पे से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स फैक्ट्स बन रहे थे। अगेन जो क्वेश्चन है यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे 1966 नहीं, एशियाई विकास बैंक का है 1966। फिर कह रहा है चोगम के मुख्यालय के बारे में, तो चोगम का मुख्यालय है स्ट्रासबर्ग में। अगेन जो यहाँ पे क्वेश्चन है एल एमनेस्टी इंटरनेशनल के बारे में कि इसका मुख्यालय कहाँ पे है, तो इसका मुख्यालय है लंदन में। अगेन जो आपको यहाँ पे क्वेश्चन बन रहा है राष्ट्रमंडल यानी कॉमनवेल्थ के बारे में कि इसका मुख्यालय कहाँ पे है, तो इसका मुख्यालय भी लंदन में ही है। फिर है हमारा यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी के बारे में, तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी के मुख्यालय है लुसाने में।
जिसे हम आईओसी के बारे नाम से भी जानते हैं, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। फिर कह रहा है विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष का मुख्यालय तो ग्लैंड में है, जो कि आपका स्विट्जरलैंड में स्थित है। अगेन जो आपको यहाँ पे और भी क्वेश्चंस बन रहे हैं वो है आपका यहाँ पे आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ है, तो वह पेरिस में है। एंड संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय नैरोबी में है। तो ये थे आपकी थर्टी क्वेश्चन, उसके हमने रिवीजन भी करवा दिए वन लाइनर से। अब बारी है आपकी ऑनलाइन टेस्ट की, जिसके जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट देना करके देना है अगर आप कर पाए तो, और नहीं कर पाए तो इसके जवाब आपको मन में रखने हैं। तो चलिए देखते हैं ऑनलाइन टेस्ट को। तो आपका यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है। आपको करना क्या है कि क्वेश्चन नंबर वन लिखने हैं, आपको ज़्यादा टाइम नहीं इसमें लगने वाला। क्वेश्चन नंबर वन लिखने हैं, अगर ऑप्शन ए है तो ए लिख दो, बी है तो बी लिख दो, सी है तो सी और डी है तो डी। और अगर आपको इससे ज़्यादा टाइम चाहिए तो आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हो। और जिस क्वेश्चन को आपको थोड़ा सा भी लगे कि कन्फ्यूज़न कि नहीं ये नहीं वो होने चाहिए, तो आप वीडियो को बैक करो और क्वेश्चन को स्किप कर कर के सारे क्वेश्चंस को एक बार देख सकते हो आप आसानी से, जो भी क्वेश्चन में कन्फ्यूज़न रहे। तो आई होप आपने इतनी देरी में इस क्वेश्चन का आंसर दे दिया होगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विश्व पर्यटन संगठन का मुख्यालय कहाँ है? चार ऑप्शंस है, Madrid, Vienna, London, Washington DC. विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा, वियना, लंदन या वाशिंगटन डीसी। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? इसके अलावा मैं आपको बोल दूं कि आपको किसी भी टॉपिक के gk में क्वेश्चन चाहिए या फिर मैथ्स और रीजनिंग कोई भी चीज़ में, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता देना। हमारी कोशिश रहेगी कि हम आपकी डिमांड यहाँ पे पूरी करें। तो विश्व बैंक की मुख्यालय की बात कर रहा है, जेनेवा में है, वियना में, लंदन में या फिर वाशिंगटन डीसी में। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? अगेन है हमारा यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ है? saarc का मुख्यालय कहाँ है? ये सारी चीज़ यहाँ पे आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनेंगे, उन सभी को यहाँ पे आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। asean का मुख्यालय कहाँ है? और अगर वीडियो पसंद आ रही है तो जल्दी से जल्दी सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करो और सब्सक्राइब करने के बाद बगल के बेल आइकन पे प्रेस करो ताकि आपको हमारी एक भी वीडियो मिस ना हो। बिकॉज डेली जो है आपको मॉर्निंग में इसी तरीके के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के वीडियो चाहिए और आपकी जो भी डिमांड है वो भी यहाँ पे पूरी की जाएगी। तो ये सारे यहाँ पे है। फिर कह रहा है यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? वियना, न्यूयॉर्क, जकार्ता या वाशिंगटन डीसी। nato का मुख्यालय कहाँ है? वियना, ब्रुसेल्स, जकार्ता या जेनेवा में। अगेन जो यहाँ पे क्वेश्चन है रेड क्रॉस के मुख्यालय के बारे में कि रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ है? वियना में, ब्रुसेल्स में, जकार्ता में या जेनेवा में। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ है? वियना, ब्रुसेल्स, जकार्ता या जेनेवा।
अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का मुख्यालय कहाँ है? संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? वियना, रोम, मॉन्ट्रियल या जेनेवा में। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन का मुख्यालय कहाँ है? और मैं आपको फिर से बोल रही हूँ, अगर आपको ये वीडियो और ये जो तरीका है हमारा क्विज रखने का, ये सारी चीज़ अगर पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि हमें समझ में आ सके कि आपको वीडियो अच्छी लग रही है। फिर कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ है? Vienna, Rome, Montreal, Geneva. अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष का मुख्यालय कहाँ है? Vienna, Rome, Montreal, Geneva. विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का मुख्यालय कहाँ है? उसी तरीके से रासायनिक हथियार निषेध संगठन का मुख्यालय कहाँ है? व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? वियना, the Hague, Montreal या जेनेवा में। opec का मुख्यालय कहाँ है? वियना, the Hague, Montreal या जेनेवा। गैट का मुख्यालय कहाँ है? वियना, the Hague, Montreal या जेनेवा में। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? मनीला, स्ट्रासबर्ग, मॉन्ट्रियल या लंदन। चोगम का मुख्यालय कहाँ है? उसी तरीके से एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? मनीला, स्ट्रासबर्ग, मॉन्ट्रियल या लंदन में। राष्ट्रमंडल यानी कॉमनवेल्थ का मुख्यालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी का मुख्यालय कहाँ है? लुसाने, जेनेवा, ग्लांड या लंदन में। विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष का मुख्यालय कहाँ है? लुसाने, जेनेवा, ग्लांड या लंदन में। उसी तरीके से आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस, जेनेवा, नैरोबी या लंदन में। आपका आज का आखिरी क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस, जेनेवा, नैरोबी या लंदन। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करके ज़रूर बताना। Then bye and thanks for watching this video.